हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। Welcome to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Chilli potato की रेसिपी जो बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल बनती है और बनाने में भी आसान है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और रेसिपी बिल्कुल इजी है। और अब मैं बताऊंगी आपको इसे कैसे बनाएंगे। यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलूओं को इस तरीके से लंबाई में कट कर लिया है फ्रेंच फ्राइज़ स्टाइल में। जैसे आप फ्रेंच फ्राइज़ बनाते हैं उस तरीके से काट के दो से तीन बार अच्छे से पानी से इसे वॉश कर लिया था, धो लिया था और अब इसे बाउल में निकाल लेंगे। और यहाँ पर अब मैं डाल रही हूँ वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे और हाफ टी स्पून मैंने यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दिया है। इसके बाद मैं यहाँ पर अब ऐड करने वाली हूँ सेजवान चटनी। अगर आपके पास है तो ज़रूर ऐड करें, इसमें सेजवान चटनी का स्वाद बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। इसके बाद मैंने यहाँ पर टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर ऐड कर दिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पे वन टीस्पून चावल का आटा मिक्स कर दिया है। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आप इसमें वन टीस्पून मैदा भी ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा बिल्कुल रेड फूड कलर ऐड किया है, बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को डालने के बाद मैंने इन्हें अच्छे से हाथों से ऐसे मिक्स कर देंगे और इसे रखना नहीं है। मिक्स करने के बाद जब ये अच्छे से मैरिनेट हो जाएं आलू सारे तो इन ज़रा भी देर के लिए रखना नहीं है दोस्तों। यहाँ पर मैंने कढ़ाई ले ली है, कढ़ाई में तेल डाल दिया। तेल अच्छे से जब गर्म हो गया तो बस अब हम अपनी फ्रेंच फ्राइज़ को एक एक करके इसमें डालते जाएंगे और हाई फ्लेम में तीन से चार मिनट के लिए हम इसे फ्राई कर लेंगे। मैं इन्हें दोबारा भी फ्राई करने वाली हूँ, इसलिए मुझे बहुत ज़्यादा इन्हें नहीं फ्राई करना है। बस दो से तीन मिनट इसे अच्छे से फ्राई करके और मैं इसे अब निकाल लूँगी और इसे ठंडा होने के लिए रख दूँगी। दो बैचेस में मैंने इन्हें फ्राई किया है। अब दूसरा बैच मैं फ्राई कर लेती हूँ। इसमें एक बैच मेरा फ्राई हो चुका है, अब दूसरा बैच इसमें मैं फ्राई कर लेती हूँ। फ्राई करने के बाद इसे भी मैं निकाल कर उसी सेम प्लेट में रख दूँगी और ठंडा होने के लिए रख दूँगी। पाँच मिनट के बाद जब ये ठंडा हो जाएगा तो मैं इसे दोबारा से इसी तेल में फ्राई करूँगी। पाँच मिनट के बाद जब ये हल्के ठंडे हो गए तो इसी गरम तेल में मैंने फिर से इन्हें दोबारा हाई फ्लेम में फ्राई कर लिया दो से तीन मिनट के लिए। दोबारा भी जब हम फ्राई करेंगे दोस्तों तो गैस का फ्लेम हाई रख के ही फ्राई करना है और दोबारा फ्राई करने से ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर निकलती है, इसलिए आप दो बार इसे ज़रूर फ्राई करें। यहाँ पर सारी फ्राइज़ रेडी हो चुकी हैं फ्राई होके। तो यहाँ पर मैं तेल की जो क्वांटिटी है उसे अब अब कम कर दूंगी और तेल हमारा पहले से ही गर्म है। तो यहाँ पर मैंने दो से तीन बारीक कटी हुई लहसुन ऐड कर दी। लहसुन ऐड करने के बाद मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ दो से तीन हरी मिर्च कटी हुई। अब इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद यहाँ पर मैंने लिया है वन मीडियम साइज़ की प्याज स्लाइसेस में कटी हुई, वो ऐड कर देंगे। और ये सारी प्रोसेस ना हाई फ्लेम में ही करनी है दोस्तों। तो प्याज को डालने के बाद बीस से तीस सेकंड के लिए हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसके बाद मैं यहाँ पर लंबाई में कटी हुई शिमला मिर्च ऐड कर दूंगी।
तो मैंने ये दो सब्जियों के साथ ही Chilli potato बनाया है, इसमें भी इसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है दोस्तों। तो बस यहाँ पर मैंने शिमला मिर्च भी ऐड कर दी है। ऐड करने के बाद इसे भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे हाई फ्लेम में। अब यहाँ पर सॉसेज ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने डाला है tomato ketchup one tablespoon, one tablespoon मैंने डाला है रेड चिल्ली सॉस और वन टीस्पून मैंने डाला है यहाँ पर सोया सॉस और वन टीस्पून मैं यहाँ पर विनेगर ऐड करूँगी।
सारी सॉसेज ऐड करने के बाद मैं यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी। मिक्स करने के बाद 30 से 40 सेकंड के लिए हम इसे अच्छे से कुक कर लेंगे। और यहाँ पर मुझे सॉस की क्वांटिटी थोड़ी सी कम लग रही थी तो मैंने यहाँ पर वन टेबल स्पून सॉस और ऐड कर दिया है। आप अपने स्वाद के अनुसार कम और ज़्यादा सॉस ऐड कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद मैं अब इसमें ऐड करूँगी वन टीस्पून एक चम्मच शेजवान चटनी। शेजवान चटनी ऐड करने से इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आता है। और चटनी ऐड करने के बाद मैं यहाँ पर अब अजीनोमोटो ऐड कर रही हूँ हाफ़ टी स्पून। अगर आप कोई भी चाइनीज़ रेसिपी बना रहे हैं तो अजीनोमोटो ज़रूर ऐड करें, इससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। अजीनोमोटो ऐड करने के बाद इसे और अच्छे से मिक्स कर दिया और जो मैंने आलू फ्राई करके रखे हुए थे उन आलूओं को अब यहाँ पर मैं ऐड कर दूँगी। आलू हमारे बहुत ही क्रिस्पी फ्राई हुए हैं दोस्तों, तो यहाँ पर मैंने आलूओं को डाल दिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने बहुत सी रेसिपीज़ ऐसी देखी हैं जिसमें कॉर्नफ्लोर का घोल ऐड करते हैं। यहाँ पर मैं कॉर्नफ्लोर का घोल बिल्कुल भी ऐड करने वाली नहीं हूँ दोस्तों, क्योंकि कॉर्नफ्लोर का घोल अगर आप डाल देते हैं तो इसे इंस्टेंट ही फिनिश करना होता है जब ये Chilli potato बन जाते हैं। इसके बाद मैं यहाँ पर वन टीस्पून वाइट तिल ऐड कर दे रही हूँ। हाँ दोस्तों, मैं ये बोल रही थी कि कॉर्नफ्लोर का घोल बिल्कुल भी ऐड मैं नहीं करूँगी, क्योंकि मैं अगर कुछ देर के बाद भी ये Chilli potato खाती हूँ तो इसका जो आलू का जो क्रिस्प है वो बरकरार रहता है, इसलिए मैं यहाँ पर कॉर्नफ्लोर का घोल बिल्कुल भी नहीं ऐड करूँगी। और यहाँ पर मैंने कुछ धनिया पत्ती कटी हुई डाल दी है ऊपर से, और अगर आपके पास स्प्रिंग अनियन हो तो वो ऐड कर दें ऊपर से आप। और ये तैयार है हमारी बहुत ही अच्छी चटपटी और एकदम Restaurant Style Chilli Potato की रेसिपी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय। और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा दोस्तों कि आपको मेरी ये Chilli potato की रेसिपी कैसी लगी। एक बार ज़रूर ट्राई करें आप।